हेलो फ्रेंस वल्कम बेक टू माई यूटूब वीडियो और आज हम दिखाएंगे कि चक्की से आटा कैसे पीछते हैं यह चोटी चक्की जो की घरों में पाई जाती है और इसमें आटा कैसे पीछता है वह आज हम दिखाने वाले यह काफी पुरानी चक्की है आप इसके हलत समझी जाएंगे क्योंकि यह बहुत ही पुराने टाइम की चक्की है और बहुत सालों साल से इसका यूज किया जा रहा है तो इसके हलत ऐसी हो चुकी है और इसमें खाली आटा आटा ने इसमें दल लिया सब कुछ पीस आ जाता है यह है देसी जुगाड इसको लकड़ी को इस तरह लगाने से जो यह पटा होता है वो फैकते नहीं है तो सब चलाते टाइम एक बार इसको लगा लेते हैं क्योंकि फिर कौन चड़ाएगा कौन उतारेगा इसको एक बार अपना यह देसी जुगाड लगा लेते हैं और यह चल जाती है और यह जो घुमारे गोल गोल इससे आटा मोटा और पतला होता है जितना बारिक कहना चाहूं उतना बारिक हो जाएगा जितना मोटा रखना चाहूं उतना मोटा हो जाता है तो इसको टाइट डिला किया जाता है जिससे की पतला और मोटा आटा हमें ब्लेंटा है कि यह आता हूं भपी कि अधाल नहीं है कि पूरी चलती है जब बहुत ही जड़ावाज करती है अब तो खेर बहुत सारी छोटी छोटी बिल्कुल ऐसी मशीने आ चुकी है आटा पीसने की ऐसी चक्किया आती है कि पता ही नहीं जल रहे चक्की बिल्कुल छोटी छोटी होती है लेकिन पहले इस तरह की चक्की ही आती थी और इसी से ही आटा पीसते थे झाल झाल यह था एक छोटा सा वीडियो की चक्की से आटा कैसे बनता है आई होप आपको पसंद आया होगा पसंद आया हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब तो करके ही जाना और एक लाइक कर देना थैंक यू फो वोचिंग और ऐसी अच्छे अच्छी वीडियो में लेके आती रहूं ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई